नमस्कार मित्रों, Success Warrior चैनल में आप सभी का स्वागत है। जी हां, आज हम चर्चा करने जा रहे हैं उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा जारी अभ्युदय योजना की। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि इस अभ्युदय योजना का जो अप्रत्यक्ष रूप से हम एनालिसिस कर पा रहे हैं, अब यह उम्र घटाने के संबंध जो विवाद है वो खत्म हो जाएगा। यानी कि उम्र घटेगी नहीं किसी का, जितना जो उम्र है पूर्ववत 21 से 40 वर्ष वही रहेगा। आप लोगों से विनती है कि आप लोग इसी पे विश्वास रखें और अपनी तैयारी को बनाए रखें। जी हाँ, अभ्युदय योजना की जो बसंत पंचमी से शुरू होगा और इस योजना का जो उद्देश्य है वह उद्देश्य इस बारे में है कि जो आईएएस की कोचिंग है, जो पीसीएस की कोचिंग है, जो NEET की कोचिंग है, जो जेई की कोचिंग है, जो आईआईटीएन की कोचिंग है, जो ITI की कोचिंग है, जो इत्यादि जितनी भी प्रतियोगी परीक्षाएं हैं, चाहे वो सिविल सेवा हो या अदर हो, एनडीए भी साथ में या अदर हो, उनकी निःशुल्क कोचिंग यूपी गवर्नमेंट द्वारा दिया जाएगा। जी हाँ, निःशुल्क कोचिंग गवर्नमेंट द्वारा दिया जाएगा और यह जो 18 मंडलों में शुरू होगी, पहले ये 18 मंडल से शुरू होगी, 18 प्रत्येक मंडल में शुरू होगी। और प्रश्न उठता है कि इसको पढ़ाएगा कौन, तो स्वाभाविक बात है इसमें जो पढ़ाने वाले हैं वो आईएएस क्लास देंगे, पीसीएस क्लास देंगे, अधिकारी क्लास देंगे, विश्वविद्यालय के विशेषज्ञ क्लास देंगे। यह क्लास आपकी ऑनलाइन भी चलेगी, यह क्लास आपकी ऑफलाइन भी चलेगी। जी हाँ, अब प्रश्न उठता है कि स्टडी मटेरियल का क्या, तो स्टडी मटेरियल आपको प्रोवाइड किया जाएगा, एकदम निःशुल्क व्यवस्था है ऐसे विद्यार्थियों के लिए जो फीस देने में असक्षम हैं। क्योंकि आप लोग जानते हैं कि सिविल वगैरह और NEET वगैरह की फीस कितनी महंगी है, तो बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जो फीस देने में असक्षम हैं, उनके लिए एक उत्तर प्रदेश सरकार की एक बहुत बड़ी सौगात है। इसके लिए मैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी का आभार व्यक्त करता हूं। इसके आगे आप नमस्कार मित्रों, हम लोग चर्चा करने कर रहे हैं अभ्युदय योजना की। यह जो योजना है यह यूपी सरकार द्वारा जारी की गई है और इसमें यह कहा गया है कि आप आईटीआई मतलब कि ITI, JEE, UPSC, NEET, PCS इत्यादि जितनी भी संस्थाओं की कोचिंग करना चाहते हैं वो गवर्नमेंट आपको निःशुल्क कराएगी। यह जो क्लासेस होंगे मंडल स्तर पे होंगे, बसंत पंचमी से इसकी शुरुआत होगी। योजना का नाम क्या है? अभ्युदय योजना। और इसमें आईएएस, पीसीएस, आईएएस और पीसीएस प्लस विश्वविद्यालय के विशेषज्ञ उस मंडल पे कोचिंग अवेलेबल कराएंगे। वह कोचिंग जो होगी आपकी मित्रों, वह कोचिंग आपकी ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों प्रकार की होगी और साथ में आपको मटेरियल भी उपलब्ध कराया जाएगा। तो I hope कि आप लोगों को ये जानकारी अच्छी लगी होगी और ये यूपी करंट में आपसे ज़रूर पूछा जाएगा कि अभ्युदय योजना क्या है। धन्यवाद।